हलो फ्रेंड्स मैं संपधा कुलकरने आपका स्वागत करती हूँ मेरे चैनल टेक टॉक्स में मैं यहाँ पे नई वीडियो सेरीज आपके लिए प्रेजेंट कर रही हो तो यह हो गया प्रोग्रामिंग के बारे में यह वीडियो सेरीज होगी तो मुझे एक बात बताओ क्या आपको प्रोग्रामिंग पसंद है और क्या प्रोग्रामिंग में नए हो अगर नए हो तो क्या आपको लॉग बनाना नहीं आता है तो ये अगर सारे आपकी problems है कि आप programming आपको पसंद है पर वो आपको अभी समझ में नहीं आ रहा है programming में आप अगर नए हो अगर आपको programming में log बनाना नहीं आता है तो आपको चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है ये मेरी जो नई video series है न आपको ये वही help करने वाली है जिसमें आपको programming के बारे में जादा जानकारी मिलेगी अगर ये सारे आपकी problems है तो आपको चिंता करने की बहुत बिल्कुल भी जरूरत नहीं है क्योंकि ये सारी चिज़े बहुत ही common है और normal भी है तो आपको अगर tension आ गया होगा तो सबसे पहले आपको ऐसे सोचना है कि मैं कैसे इसमें आगे बढ़ सकती हो तो अगर इस problem का आपको solution चाहिए तो problem के solution के बारे में ही मैं आपको यहाँ पर बताने वाली हूँ तो इस problem को solve करने के लिए क्या करना होगा ये अब हम देखने वाले है इस वीडियो में मैं आपको खास tips देने वाली हूँ जिससे आपका programming करने के लिए का confidence बूस्ट होने वाला है तो चलो start करते है tips कौन कौन सी है इससे पहले मैं आभी आप लोगों को request करती हूँ कि अगर अब तक आपने मेरे channel TikTok को subscribe नहीं किया है तो जरूर subscribe कीजिए और bell ringing रखिए चलो start करते है tips तो पहली tip देखते है तो first tip क्या है have a positive attitude वैसे तो बहुत बार सुना है कि think positive, positive attitude होना चाहिए तो positive attitude हमें कैसे मदद करती है यहाँ पर मैं आपको motivate करने के लिए कुछ images दिखाई है यह सारे आपको क्या बताते है कि आपको आपका attitude positive रखना है आपको बिल्कुल भी mind नहीं करना है कि आपको programming नहीं आता है तो आप क्या होगा, कैसे करेंगे बिल्कुल भी आपको इसकी बारे में चिंता करने की जरुरत नहीं है आपको क्या positively देखना है मैं यह कर सकता हूँ, मैं यह कर सकती हूँ जैसे कि बाकी लोग कर रहे हैं फैसे ही मैं अच्छे से programming कर सकती हूँ आपको खुद पे विश्वास रखना है आपको आपका positive attitude डेवलप करना है और उससे क्या होगा आपका outcome भी positive आने वाला है तो सबसे पहली चीज आपको यह ध्यान में रखनी है कि positive attitude रखना है और मन ही मन में यह सोचना है कि मैं programming कर सकता हूँ मैं programming कर सकती हूँ तो चलो next tip के बारे में अभी सोचते है tip number 2 अभी आपको क्या करना है आपका तो positive attitude अभी build हो चुका है कि आप सोचने लगे हो कि हाँ मैं तो यह कर सकती हो अभी next step आपको क्या करना है आपको जो नए challenges आने वाले है वो आपको accept करने है और वो solve करने के लिए आपको ready रहना है जैसे कि simple example हम अभी देखते है अगर आप drive कर रहे हो using your bicycle, using your bike और car whatever you are facing the new challenges every day right while traveling अगर आप खुद की bike चला रहे हो तो यहाँ से कोई आता है वहाँ से कोई सामने आ जाता है तो आप spontaneously उस challenge को accept करते हो और उस पे react भी करते हो without harming to any of the person जो बीच में आ रहा है उसको भी हामनी होना चाहिए और खुद को भी हामनी होना चाहिए यह क्या हो गया challenge और वो आप हर रोज accept करते हो हर रोज उसके लिए ready रहे के ही आप bike, car, drive करते हो ठीके तो यही आपको करना है जो कोई challenges आ रहे है आने वाले है उसके लिए आपको ready रहना है It's a time for a new challenge क्योंकि आपको ऐसे लग रहा है कि आपको programming नहीं आता है तो take it as a challenge and complete it तो challenge accept करके ही आपको आगे जाना है challenge yourself and have fun to know the new things आपको ऐसे ही mindset ही बनाना है कि मैं programming में बहुत successful होने वाला हूँ और ये मुझसे होने वाला है impossible की बारे में नहीं सोचना है आपको क्या सोचना है I am possible ठीके तो ये हो गया second tip कि जो कुछ challenges आने वाले हैं आपके life में while learning the programming तो आपको उसके लिए ready रहना है और challenges accept करके आगे जाना है तो चलो third tip अब हम देखने वाले हैं third tip है move on to the easy to complex वैसे अगर देखा जाए तो usually हम easy से ही बहुत बार चीज़े start करते हैं कोई भी नई चीज़ अगर आपको सीखनी है तो आपको simple से start करना है और उसके बाद complex तक आपको move होना है इसका मतलब है आपका जो learning वाला graph होगा वो increasing graph होगा आप one by one step jump करने वाले हैं हम कैसे आग एकदम से complex को touch नहीं करने वाले है आपको क्या करना है आपको सबसे पहले easy के बारे में सोचना है simple के बारे में सोचना है और उसके बाद जैसे कि आपको लगता है कि नहीं अब मैं यह कर सकती हूँ फिर उससे थोड़ा complex ऐसे करके कि आपको एक-एक step above होके complex problem तक पहुचना है और उसका solution आपको डूमना है तो आपको directly complex से start अगर करोगे तो आपका confidence low हो सकता है क्योंकि शायद वो आपको समझ में ना आए पर वैसा होना नहीं चाहिए इसलिए हमें easy से start करके हमें complex तक move होना है तो यह हो गया हमारा third tip तो अभी fourth tip देखते हैं कि fourth tip में हमें क्या करना है अभी आपको यह तो पता चल गया है कि जो problem है अपके पास वो आपको easy से लेकि complex तक move होना है तो चलो मान लो अभी आप easy problem solve कर सकते हो थोड़ा सा complex problem अगर आप solve करने के लिए जा रह हो तो वो वाला problem आपको smaller parts में divide करना है जैसे कि अभी मान लो एक example अगर आपको कोई चीज बनानी है कोई चीज बनाने के लिए आपको उस बना वो जो process होता है उसको divide करना होता है in different parts और one by one आपको वो process उसके steps follow करने होते है तो मान लो कि एक आपके पास यह problem है जो कि आपने divide करना है in different parts तो यह jigsaw puzzle है आपको पता है वैसे ही अगर smaller smaller parts में आपको problem divide हो जाता है तो उसका solution आपको बहुत जादा जल्दी और अच्छे से मिल जाता है जैसे कि यह एक problem है जिसको हमने divide कर लिया और जो parts में divide हो चुका है divides होने के बाद क्या होता है problem जो होता है सब problem में divide होने के बाद वो compute करना उसको उसका solution find out करना बहुत जादा easy होता है और यह करते time आपको कहा पर focus करना है आपको solution पर focus करना है not on the problem ठीक है problem को divide करने के बाद आपको solution देखना है इसका solution क्या है अगर आप problem में ही बंदे रहोगे तो आपको solution नहीं मिलेगा every time आपको क्या करना है you have to find out a solution for the problems do not go forward by taking the tension or the botheration of the problem but find out a solution by dividing that problem into the small parts let's move to the next tip तो next tip अभी हमारी क्या है start with any favorite language अब तक हमने general बाते की तो चलो अभी programming के बारे में थोड़ा सा और जानकरी लेते है कि यही जो पहले चार वाल चार टीप्स दी वो भी obviously programming start करने के बारे में ही थी पर चलो यह थोड़ा इधर उधर की बाते हो गई अभी प्रोग्रामिंग के बारे में सोचते हैं तो आपको पता है market में बहुत सारी programming languages available है उसमें से देखो आप देख सकते हो या पे C, C++, Java, Python, C Sharp, PHP, JavaScript, Pol ऐसी बहुत सारी programming languages available है तो इसमें से जो आपकी अभी फेवरेट programming language होगी उससे आप स्टार्ट कर सकते हो अभी फेवरेट programming language आपको कैसे बताय चलेगा जैसे कि आगर आप engineering का पढ़ाई कर रहे हो या science का पढ़ाई कर रहे हो चलो यह तो बहुत बढ़ी बाते होगी अभी बच्चों को बहुत 8-9 standards से programming आता है और उससे पहले भी उनको coding भी आता है तो तभी से अगर आप कर रहे हो तो अगर आपको programming के बारे में थोड़ी जानकरी है और programming languages के बारे में थोड़ी जानकरी है तो उस language से भी आप स्टार्ट कर सकते हो क्या होता है ना हर एक language का सिर्फ syntax अलग होता है अगर आपको programming आने लगती है तो it doesn't matter कि आप कौन सी language चूज करते हो और सिर्फ उसका syntax different होता है आपको सिर्फ आपका programming skill develop करना होता है उसके बाद आपको कौन से भी language में अगर करना हो तो सिर्फ उसका syntax देखने की जरुरत हो पर यह हो गया आगी की बाते अगर आपको start करना है तो आप कौन से भी favorite language से start कर सकते हो तो चलो sixth tip यहाँ पे हम देखते हैं अगर आपको ऐसे लगता है कि ठीक है वाबा मैं तो programming करना चाहता हो मुझे यह C और C++ और इनी other language इसमें बहुत ज्यादा interest है वो मेरी favorite language है पर फि क्या कर सकते हो कि जो programmers के ready-made codes internet पे available है वो आप go through कर सकते हो जैसे उसके लिए बहुत सारी websites available है stack overflow website GitHub website bit bucket website है तो यह सारे क्या करते है न आपको यह सारे आपको ready-made code available करके देते हैं जो कि पहले किसी programmer ने किये हुए है तो इससे क्या आपको मदद होगी अगर आपको आपको एक point पे stuck हो रहे हो और उसको solution आपको नहीं मिल रहा है कि यह चीज मैं programming में कैसे कर सको तो उसके लिए आप इन websites की मदद ले सकते हो वहाँ पे code दिया होगा और वो code आप go through करके आप चेक करके आप वो programming programmer देखके आप आपका खुद का प्रोग्राम कं सकते हो तो जो code available है कि आपके friend का भी code देख सकते हो not necessary कि यह सार वेबसेट आपको देखनी चाहिए आप आपका friend का को देख सकते हो और net पे बहुत सारे code available होते है not necessary कि यही review website आपको देखनी चाहिए तो आप उनका भी reference लेके continue कर सकते हो तो next tip जो है हमारी वो है projects create करना अभी तो अभी मान लो कि आप बहुत आगे बढ़ चुके हो आपको पहले तो programming के बारे में fear था वो निकल चुका है अभी आप programming करने लगे हो simple to complex problems भी आप solve करने लगे हो आपको अगर stuck हो रहे हो आप तो coding भी check कर रहे हो तो अभी आपकी बारी है खुद को boost करने के लिए आप छोटे-छोटे projects करना सिख रहे हो तो आपको जैसे कि smaller और simple to the complex solution आपको move होना है वैसे ही आपको पहले छोटे-छोटे project करना है mini projects करना है then you have to move to the major projects अगर पहले ही आप directly major project पे move हो रहे हैं आपको फिर से आपको confidence lose हो सकता है वो आपको नहीं करना है आपको कहा से start करना है आपको चोटे-छोटे project mini projects से start करके major project को move होना है अभी चोटे-छोटे project करते-करते आप यह भी कर सकते हो कि चोटे-छोटे apps बना सकते हो जो कि आप app store पे या play store पे उसको public कर सकते हो या windows के कोई apps आप बना सकते हो कोई website design कर सकते हो तो यह सारी चीज़े आपको करने के बाद आपका confidence और boost होने वाला है तो I hope आपको यह सारी tips बहुत जादा काम में आएगी मदद करेगी to boost your confidence for a programming language so thank you friends for listening and watching this video अगर आपको इस video के content अच्छे लगते है तो video को like करना ना भूलिए आपके friends के साथ share करना भी ना भूलिए और अगर अब तक अपने subscribe नहीं किया है तो subscribe करना भी ना भूलिए Thank you friends, happy learning, happy programming